Hello everyone, welcome to our YouTube channel KD live. सभी को नमस्कार भाई, सभी को प्रणाम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel KD live. तो आ जाइएगा दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता हो 15 फरवरी के दिन आर्मी अग्निवीर का नोटिफिकेशन आ गया है भाई, है ना। क्या आर्मी के अंदर अग्निवीर की जो स्कीम थी सरकार द्वारा लाई गई, इसकी वैकेंसीज आई है, इसका नोटिफिकेशन आ गया है दोस्तों। और इसमें भी पांच तरीके के पोस्टों के लिए पेपर होने वाला है, है ना। तो आर्मी अग्निवीर के अंदर जीडी जनरल ड्यूटी के लिए भर्ती निकाली गई है, है ना। कह लीजिए स्टोर कीपर के लिए भर्ती निकाली गई है, क्लर्क के लिए भर्ती निकाली गई है, ट्रेड्समैन के लिए भर्ती निकाली गई है, और एक आपका निकाली गई है टेक्निकल आर्म्स के लिए भर्ती निकाली गई। ठीक है दोस्तों, तो क्या आर्मी अग्निवीर का नोटिफिकेशन आया है, ठीक है। तो कितनी भर्तियां हैं दोस्तों, इनमें कौन कौन सी भर्ती है, क्या क्राइटेरिया है कि भाई एज क्राइटेरिया कितना चाहिए, एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितना चाहिए, हाइट कितना चाहिए, रिटन एग्जाम किसमें होगा कि नहीं होगा, फिजिकल किसमें होगा कि नहीं होगा, फिजिकल के मार्क्स जुड़ेंगे कि नहीं जुड़ेंगे। तो जितनी भी आर्मी अग्निवीर से रिलेटेड आप लोगों के क्वेरीज हैं, डाउट हैं, इन सभी को आज के हम इस सेशन में समझ लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहली चीज तो ये समझ लीजिए कि आर्मी अग्निवीर की जो भर्ती आती है, देखिए आर्मी के रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है, आर्मी के अंदर जो भर्ती का तरीका है वो थोड़ा सा बदल गया है। मतलब रीजन वाइज भर्ती निकलती है, क्षेत्र के हिसाब से भर्ती निकलती है आर्मी के अंदर। और उन्होंने बहुत सारे एआरओ बना दिए हैं। बहुत सारे क्या बना दिए हैं दोस्तों, आर्मी रीजनल ऑफिसेज बना दिए हैं। क्या बना दिए हैं? बहुत सारे आर्मी रीजनल ऑफिसेज बना दिए हैं। किस रीजन में, किस क्षेत्र में कितनी भर्ती है, सबका अलग अलग नोटिफिकेशन आ गया है, है ना। तो डायरेक्टली हम चलेंगे वेबसाइट्स पर, सबसे पहले नोटिफिकेशन को पढ़ेंगे, है ना। तो देखिए बहुत सारे एआरओ के नोटिफिकेशन मिलेंगे हमें, है ना। किसी जैसे मान लीजिए आगरा एक कह लीजिए आर्मी रीजनल जोन है, वहां की भर्ती अलग है। वहां पर जीडी की भर्ती के लिए मान लीजिए 10 वैकेंसी है, वहां पर स्टोर कीपर की 15 वैकेंसी है, है ना। इसी प्रकार से कह लीजिए कर्नाटक रीजन का जो एआरओ होगा वहां पर हो सकता है ट्रेड्समैन की भर्ती ज्यादा हो। तो सब में भर्तियां, हर रीजन में भर्तियों का जो कह लीजिए साइज है, नंबर है, वो थोड़ा थोड़ा डिफरेंट है और थोड़ा थोड़ा क्राइटेरिया भी आप कह सकते हो डिफरेंट देखने को मिलेगा। क्लियर है दोस्तों? तो आप जैसे ही विजिट करेंगे भाई गूगल पर सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे विजिट कर लीजिएगा या फिर आर्मी अग्निवीर की साइट पर विजिट कर लीजिएगा, है ना। तो आपको मिलेगा दोस्तों क्या, आर्मी अग्निवीर की वैकेंसी आई है भाई। कौन कौन से एग्जाम के लिए आई है, कौन कौन से भर्ती के लिए आई है, तो भाई जनरल ड्यूटी जीडी के लिए आई है, टेक्निकल के लिए आई है, क्लर्क, स्टोर कीपर और ट्रेड्समैन के लिए भर्ती आई है। ठीक है, नोटिफिकेशन कब आया है? तो 15 फरवरी को कल नोटिफिकेशन आया था। फॉर्म कब से भर सकते हो? तो आप आज ही के दिन 16 फरवरी 2023 से फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है, आप जाके अपना फॉर्म भर सकते हो, है ना। लास्ट डेट क्या है दोस्तों? तो 15 मार्च लास्ट डेट है, है ना। अगले महीने की 15 मार्च क्या है, 15 मार्च लास्ट डेट है फॉर्म को भरने के लिए। क्लियर है? ठीक है, तो जैसे आप इसमें नीचे जाएंगे, जब देखिए ऐसे करके इसमें नीचे जाएंगे तो ये नोटिफिकेशन मिलेगा आपको क्या कि भाई 16 तारीख से आप फॉर्म स्टार्ट कर सकते हो, 15 मार्च लास्ट डेट है इसका। ठीक है, एग्जाम कब होगा? तो 17 अप्रैल से उन्होंने एग्जाम बता रखा है कि 17 अप्रैल से इसके एग्जाम की शुरुआत हो जाएगी। क्लियर है? अब देखिए ऐसे करके क्या कि जीडी के लिए कितना निकला है, एजुकेशन क्या चाहिए, है ना, ये सब इन्होंने रीजन वाइज दे रखा है। देखिए सबसे पहले दे रखा है आगरा रीजन, आगरा एआरओ, ठीक है, अमेठी एआरओ, उत्तर प्रदेश के अंदर ही कई सारे रेंज हैं, ऐसे ही बिहार के अंदर। तो आप अपना रीजन देख लीजिएगा कि आपको किस रीजन में, किस क्षेत्र में अग्निवीर का भर्ती के लिए अप्लाई करना है, और मान लीजिए उसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। तो मान लीजिए सबसे पहले हमें आगरा का दिख रहा है, हमने आगरा का एआरओ नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है दोस्तों। क्लियर है? ठीक है, आइए तो एग्जाम के पैटर्न की बात करी जाए दोस्तों तो रिटन एग्जाम होने वाला है, फिजिकल भी होने वाला है। जो रिटन क्लियर कर लेगा वो फिजिकल के लिए जाएगा और जो फिजिकल क्लियर कर लेगा वो मेडिकल के लिए जाएगा। जितने भी ये पोस्ट थे, है ना, तो सबका पैटर्न थोड़ा सा अलग अलग है दोस्तों। जैसे जो जीडी है, जो जनरल ड्यूटी वाले कैंडिडेट्स हैं, उनकी जो भर्ती है उनके लिए क्या है कि उनके लिए 100 मार्क्स का रिटन एग्जाम होगा, 100 मार्क्स का रिटन एग्जाम होगा, 100 मार्क्स का फिजिकल होगा, 100 मार्क्स का उनका फिजिकल भी होगा। फिजिकल के, रिटन के दोनों के मार्क्स को ऐड किया जाएगा, जोड़ा जाएगा, और क्या एक मेरिट बन के जिन बच्चों ने मेरिट पार कर ली होगी उनको मेडिकल के लिए भेजा जाएगा। ठीक है, वहीं जैसे आप बात करो टेक्निकल क्लर्क स्टोर कीपर के लिए जो लोग अप्लाई करेंगे उनका क्या सिस्टम है भाई, तो उनका एक 200 मार्क्स का रिटन एग्जाम होगा, है ना, उनका भी फिजिकल होगा पर फिजिकल के मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, फिजिकल के उनके मार्क्स नहीं होंगे। मतलब आर्मी अग्निवीर में यदि आप क्लर्क के लिए, टेक्निकल के लिए अप्लाई कर रहे हो तो रिटन तो क्वालिफाई करना ही है, साथ में आपको क्या फिजिकल भी क्वालिफाई करना पड़ेगा, पर उसके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, है ना। तो सबके लिए अलग-अलग है, किसके लिए क्या है, कितना एज क्राइटेरिया है, क्या एजुकेशन मांगा है, किस सबके लिए। देखिए हर एआरओ में हाइट भी अलग-अलग है। जैसे आप कह लीजिए नॉर्दर्न रीजन के एआरओ देखोगे ना, पहाड़ी क्षेत्रों के जो एआरओ हैं वहां के लिए थोड़ा सा हाइट में रिलैक्सेशन दे देते हैं कि हाइट वहां के लोगों का पता है, एटमॉस्फेयर वातावरण ऐसा है कि हाइट ज्यादा नहीं होती, तो हाइट थोड़ा वगैरह डिफरेंट है, ठीक है। तो हमने आगरा वाला भाई डाउनलोड कर लिया है, है ना, और इसको हम देखते हैं ये क्या कह रहा है नोटिफिकेशन, ठीक है। तो सबसे पहली चीज तो इसमें बताया है कि ऑनलाइन रिटन एग्जाम होगा। जिस भी भर्ती के लिए आप अप्लाई करोगे, चाहे वो जीडी की हो, चाहे वो टेक्नीशियन की हो, चाहे वो कह लीजिए क्लर्क की हो, स्टोर कीपर की हो या ट्रेड्समैन की हो, कोई भी हो, हर किसी के लिए सबसे पहले क्या होगा, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, ऑनलाइन रिटन एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। आइए बात करते हैं। देखिए सबका अलग अलग दे रखा है, जैसे यहां पर दे रखा है दोस्तों अग्निवीर जीडी, है ना। यदि आप जीडी के लिए भर रहे हो, है ना, जीडी के लिए भर रहे हो तो एजुकेशन क्या चाहिए आगरा रीजन वालों को कि भाई कम से कम दसवीं पास होने चाहिए पैंतालीस परसेंट के साथ, कि आपकी जो दसवीं की मार्कशीट है कम से कम पैंतालीस परसेंट आपने दसवीं में पास करी हो, है ना। साथ ही में क्या पैंतीस परसेंट एग्रीगेट होना चाहिए, पैंतीस से चालीस परसेंट एग्रीगेट, मतलब टेंथ में आपके पास Hindi, English, math, science, social science, arts, drawing, छह सब्जेक्ट थे। टोटल मिला के आपका कितना पैंतालीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए टेंथ में, और हर एक विषय में चालीस परसेंट मार्क्स भी होने चाहिए, मतलब किसी भी विषय में फेल नहीं हो। ऐसा नहीं हो कि पचास परसेंट से तो टेंथ पास हो गए थे पर पता चला ड्राइंग में फेल थे, ऐसा नहीं होना चाहिए, सब विषय में पास होना चाहिए, है ना। तो यदि आपको जीडी के लिए ऑल आर्म्स में यदि करना है तो भाई टेंथ पास होने चाहिए कम से कम पैंतालीस प्रतिशत मार्क्स से, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल आयु होना चाहिए, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल का आयु होना चाहिए, है ना। वहीं देखिए यदि आप अग्निवीर में टेक्निकल के लिए अप्लाई कर रहे हो तो टेक्निकल के लिए क्या है भाई, बारहवीं पास होना चाहिए। बारहवीं में भी क्या साइंस साइड होना चाहिए और फिजिक्स केमिस्ट्री होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री होना चाहिए, मैथ इंग्लिश होना चाहिए, है ना। बारहवीं पास हो यदि टेक्निकल के लिए अप्लाई कर रहे हो तो पूरा बारहवीं में पचास प्रतिशत से पास हो, कम से कम पचास प्रतिशत तो होना ही चाहिए, है ना। और क्या फिजिक्स मैथ केमिस्ट्री इंग्लिश होने चाहिए, साइंस साइड होना चाहिए, ठीक है। और हर विषय में पास होने चाहिए, ऐसा नहीं कि किसी विषय में फेल हो। एज क्राइटेरिया कितना, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल होना चाहिए। क्लियर है। यदि आपके पास बारहवीं आप पास हो, है ना, यदि आप बारहवीं पास हो, साथ में आपने आईटीआई का कोर्स कर रखा है कम से कम एक साल का, यदि आपने आईटीआई का कोर्स कर रखा है एक साल का, या फिर एनएसक्यूएफ लेवल फोर का डिप्लोमा कर रखा है, है ना, एनएसक्यूएफ लेवल फोर का डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो, है ना। अलग अलग ट्रेड्स हैं टेक्निकल में, motor vehicle, mechanical, electronic, technical, instrumental, ठीक है, जियो इंफॉर्मेटिक्स, सर्वायर, इलेक्ट्रिकल, ऑटोमोबाइल, है ना। तो ऐसे करके यदि आपके पास किसी आईटीआई का डिप्लोमा है तो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एज तो सभी के लिए सेम है, कहीं पर रिलैक्सेशन है नहीं, ठीक है। अग्निवीर में यदि आगरा रीजन में आप क्लर्क के लिए या स्टोर कीपर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको बारहवीं पास होना जरूरी है। साथ ही में ऐसा जरूर नहीं है कि साइंस साइड होना चाहिए, बारहवीं चाहे आपने आर्ट्स से कर रखी हो, कॉमर्स से कर रखी हो, साइंस से कर रखी हो, फर्क नहीं पड़ता। पर बारहवीं में फर्स्ट डिवीजन होनी चाहिए, साठ प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए और हर विषय में कम से कम पचास प्रतिशत मार्क्स तो होने ही चाहिए, है ना। यहाँ फेल नहीं कह रहा है, वो क्या कह रहा है कि ओवरऑल ट्वेल्थ में साठ परसेंट मार्क्स होने ही होने चाहिए। साथ ही में हर एक विषय में इंडिविजुअल कम से कम पचास प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि पूरा बारहवीं में तो पैंसठ परसेंट है पर इंग्लिश में पैंतीस ही परसेंट लाए थे, पैंतीस ही मार्क्स आए सौ में से, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्लियर है? यदि आप ट्रेड्समैन के लिए अप्लाई कर रहे हो, दसवीं पास, ट्रेड्समैन की दो तरीके की भर्ती है, दसवीं पास और आठवीं पास, है ना। ट्रेड्समैन क्या होते हैं, आर्मी के अंदर जितने भी हेल्पर्स होते हैं, जैसे कुकिंग डिपार्टमेंट के लोग हो गए, है ना, कह लीजिए ड्राइवर हो गए, धोबी हो गए, गार्डनर्स हो गए, माली हो गए, उन सबको ट्रेड्समैन की पोस्ट कहा जाता है, है ना। तो दसवीं पास यदि ट्रेड्समैन के लिए आप जा रहे हो तो कम से कम तैंतीस परसेंट पास होने चाहिए, और यदि आठवीं पास जा रहे हो तो भी तैंतीस परसेंट से आठवीं पास होना चाहिए। आयु वही है, सत्रह वर्ष से इक्कीस वर्ष की आयु, साढ़े सत्रह वर्ष से इक्कीस वर्ष की आयु के होने चाहिए। क्लियर है? तो जैसे मान लीजिए आगरा जोन में भर्ती निकली है, अब आप डिसाइड कर लीजिए चारों में से कौन सी आपको अप्लाई करनी है। अप्लाई करने के लिए भी भाई हमारा कितना प्रतिशत क्या जरूरी है हमें पता चल गया, है ना। डेट ऑफ बर्थ क्या मांगी है सर, साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल, कौन सी तारीख से कौन सी तारीख तक मांग रहे हैं ये? हम्म, तो भाई ये मांग रहे हैं आपका क्या, आइएगा इधर, एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस, दो हज़ार दो से लेकर एक अप्रैल दो हज़ार छह तक। यदि आप में से कोई भी व्यक्ति एक अप्रैल, सॉरी, एक अक्टूबर दो हज़ार दो के बाद पैदा हुआ है या एक अक्टूबर दो हज़ार दो को पैदा हुआ है और उसके बाद लेकर क्या एक अप्रैल दो हज़ार छह तक, इन दो तारीखों के बीच में पैदा हुए हो आप और आपकी उम्र साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल के बीच में है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले बात करी जाए रिटन एग्जाम, सबसे पहले बात कर लेते हैं रिटन एग्जाम की। तो देखिए रिटन एग्जाम जीडी वालों की बात करी जाए, जीडी वालों का जो रिटन एग्जाम होगा भाई, इनके लिए क्या है, इनका 100 मार्क्स का रिटन एग्जाम होगा। एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे 100 मार्क्स के। सिलेबस में क्या है तो जनरल नॉलेज पढ़ना है, अभी मैं पूरा सिलेबस दिखा दूंगा। मैथ आने वाला है, साइंस आने वाला है, ठीक है, ये सिलेबस रहने वाला है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। तो भाई क्या 100 मार्क्स का होगा। बात रही टेक्निकल वालों की तो इनका 200 मार्क्स का होगा रिटन, ठीक है। जीडी वालों का क्या है, 100 मार्क्स का रिटन प्लस 100 मार्क्स का फिजिकल, है ना, फिजिकल होगा जिसमें रेस लगवाएंगे आपसे, है ना, आपसे कह लीजिए पुलअप्स लगवाएंगे, है ना, आपसे बैलेंसिंग वॉक करवाएंगे, है ना, इस प्रकार का फिजिकल अभी देखेंगे क्या क्या होने वाला है। तो जीडी वाले बच्चों के लिए फिजिकल के मार्क्स भी जुड़ेंगे, है ना, और इसके भी। क्या इनका फिजिकल नहीं होगा, बाकी सबका स्टोर कीपर, क्लर्क, ट्रेड्समैन का, इनका 200 मार्क्स का पेपर होगा और इन 200 मार्क्स के पेपर से ही क्या होगा, इनको नौकरी मिलेगी। पर इनको फिजिकल क्वालिफाई करना जरूरी है, फिजिकल को क्वालिफाई करना जरूरी है। मतलब जीडी के लिए आप यदि जा रहे हो तो वो आपसे कहेंगे कि 1.5 किलोमीटर 5.5 मिनट में दौड़ना पड़ेगा। यदि आप 1.5 किलोमीटर 6 मिनट में दौड़ोगे जीडी के लिए तो फिजिकल में फेल माने जाओगे। वहीं टेक्निकल क्लर्क वालों के लिए क्या है कि आपसे कहा जाएगा 1.5 किलोमीटर भागना है, अब तू 6 मिनट ले भाई, 10 मिनट ले, 16 मिनट ले, तेरे ऊपर क्वालिफाई करना जरूरी है फिजिकल, है ना। मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, भले मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, ठीक है। तो जीडी वालों के लिए फिजिकल के मार्क्स जुड़ेंगे, बाकी किसी के लिए नहीं जुड़ेंगे। फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करी जाए तो हर एआरओ में अलग अलग में देखने को मिल सकता है। जीडी वालों के लिए हाइट मांगी है 170, टेक्निकल वालों के लिए हाइट 170, क्लर्क स्टोर वालों के लिए एक सौ बासठ, है ना, ट्रेड्समैन के लिए 170, ठीक है। चेस्ट दे रखा है और वेट आपका वो कह रहा है हाइट के अनुसार ही होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। तो ये हो गया हमारा फिजिकल स्टैंडर्ड, हाइट वेट कितना चाहिए हमको, सीना फुला के सीना कम करके कितना होना चाहिए, ठीक है। आइए फिजिकल दिखाता हूं मैं आपको, ठीक है। अच्छा ये देखिएगा, एनसीसी कैडेट्स को छूट दी गई है। यदि आपने एनसीसी का आपके पास कह लीजिए सर्टिफिकेशन है ना, लेवल ए का सर्टिफिकेशन है तो 5 मार्क्स की छूट दी है, लेवल बी का सर्टिफिकेशन है 10 मार्क्स की छूट, छूट दी है, और लेवल सी का सर्टिफिकेशन है तो 20 मार्क्स का छूट दिया गया है आपको, समझ रहे हैं। देखिए एनसीसी के सर्टिफिकेट्स पे छूट मिली है, मतलब कि भाई मान लीजिए मैंने रिटर्न दिया, मैंने टेक्निकल के लिए अप्लाई किया था, मेरे 200 में से आए 100 नंबर, आपने भी दिया टेक्निकल का एग्जाम, आपके आए 200 में से 150 नंबर। मेरे पास क्या था, यदि एनसीसी का सी सर्टिफिकेट होगा, सी लेवल का सर्टिफिकेट है, तो मेरे 100 मार्क्स में अपने आप 15-20 मार्क्स और जोड़ दिए जाएंगे, मेरे को छूट मिल जाएगी एग्जाम्स पे, समझे। तो यदि एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो बच्चों को छूट मिली है, और भी कई सारी चीजें हैं जिन पर छूट मिल रखी है। क्लियर है? ठीक है, आइए अलाउंसेस देख लीजिए। तो आपको पता है कि यदि आपका सिलेक्शन हो गया है ना, यदि आपका सिलेक्शन हो गया तो भाई आपको पता है कितना टर्म्स एंड कंडीशन है। तो आपको पता हो कि भाई 4 वर्षों के लिए आप अग्निवीर बनाए जाते हो। उसके बाद जितने भी अग्निवीर होंगे उसमें से चालीस प्रतिशत, पच्चीस, पच्चीस से चालीस प्रतिशत सरकार कह रही है जिनको सरकार परमानेंट कर देती है, है ना। क्लियर है। और भी जो आर्मी के एग्जाम्स हैं उनको भी आप दे सकते हो, है ना। तो इसमें दे रखा है क्या कि भाई पहले आपका ट्रेनिंग होगा, है ना। ट्रेनिंग में आपको, ट्रेनिंग के बाद जब आप पूरे जॉब पर आ जाओगे तो साल में 30 छुट्टियां मिल जाएंगी आपको, सिक लीव मिल जाएंगी, है ना। क्लियर है। सैलरी वगैरह की बात करी जाए तो पहले साल आपको क्या, आपकी लगभग 30,000 रुपए सैलरी होती है, आपके हाथ में आती है 21,000 रुपए सैलरी। दूसरे साल आपकी सैलरी 33,000 हो जाती है, हाथ में आती है लगभग 23,000, है ना। इस प्रकार से जब आप चौथे साल अग्निवीर का कोर्स पूरा कर लोगे तब आपकी 40,000 सैलरी हो जाती है, लगभग 28,000 आपके हाथ में आती है। और जो कट रही है ऐसा नहीं है कि ये बर्बाद हो गई, नहीं, ये आपके फंड में इकट्ठी होती रहती है और बाद में आपको सरकार इस पर कह लीजिए ब्याज लगा के, इंटरेस्ट लगा के आपको आपका पैसा वापस देती है दोस्तों। क्लियर है? ठीक है। इसमें फिजिकल नहीं दे रखा है, आइए मैं आपको फिजिकल देख लेता हूं, फिजिकल, और मैं आपको वो बता दे रहा हूं। आइए इधर फिजिकल और रिटन एग्जाम में क्या आने वाला, तो रिटन एग्जाम की बात करी जाए भाई, तो रिटन एग्जाम जो होने वाला है वो हमने देखा जीडी के लिए 100 मार्क्स का रहने वाला है, है ना, 100 मार्क्स का रहने वाला है। 100 मार्क्स में क्या-क्या हमें पढ़ना है, तो जनरल नॉलेज पढ़ना है भाई, जीके पढ़ना है, ठीक है। 15 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, है ना। साइंस के, जनरल साइंस के बता रहे हैं 20 क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। और मैथ्स के इसमें हमें 15 क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। टोटल मिला के रिटर्न में 50 क्वेश्चन रहेंगे जीडी वाले के अंदर, ठीक है। और कितने, 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन है, 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन है, तो 100 मार्क्स का ये हमारा रिटर्न हो गया है भाई जीडी के लिए, ठीक है। रिटर्न किसके लिए हो गया है ये, जीडी के लिए।
क्लियर है? अब जनरल नॉलेज में क्या आने वाला है, तो जीके के अंदर बोल लीजिए कि नेशनल और इंटरनेशनल, ठीक है, कि किस देश की राजधानी क्या है, किस देश की मुद्रा क्या है, किस देश का राष्ट्रपति कौन है, किस देश का प्रधानमंत्री कौन है, किस देश की राजधानी क्या है, इस प्रकार के क्वेश्चन, है ना। स्पोर्ट्स से रिलेटेड के दुरंत कप किस खेल के लिए आयोजित किया जाता है, रणजी ट्रॉफी किस खेल के लिए आयोजित किया जाता है, वर्तमान समय में ओलंपिक में कौन सा नए खेल का को, को हिस्सा बनाया गया ओलंपिक का, है ना। अवार्ड्स और प्राइजेस, है ना, अवार्ड्स और प्राइजेस के हाल ही में नोबेल प्राइज किसको मिला, हाल ही में बाबा वो कह लीजिए दादा साहेब फाल्के अवार्ड किसको मिला, तो अवार्ड और प्राइजेस के क्वेश्चंस हमें मिलने वाले हैं। इसके अलावा इसमें आपको हिस्ट्री पढ़ना है। हिस्ट्री में भी क्या आपको बौद्ध धर्म, जैन धर्म पढ़ना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट बैटल्स पढ़ने हैं, भारत का कह लीजिए पूरा इतिहास दसवीं क्लास तक की एनसीईआरटी में जो है वो पढ़ के जाना है, ठीक है। और साथ ही में ज्योग्राफी पढ़ना है, साथ ही में क्या ज्योग्राफी पढ़ना है। ज्योग्राफी में इसमें स्पेसिफिकली लिखा है कि सौर मंडल के क्वेश्चंस मिलेंगे, सोलर सिस्टम के, अर्थ के प्रिंसिपल्स के, डेजर्ट्स के, रिवर्स के, लेक्स के, वाटरफॉल्स के, ठीक है, टॉलेस्ट, बिगेस्ट, लॉन्गेस्ट, इस प्रकार के ज्योग्राफी के क्वेश्चंस मिलने वाले। क्लियर है दोस्तों? ठीक है, तो हिस्ट्री पढ़ना है, ज्योग्राफी पढ़ना है और स्टैटिक जीके का पोर्शन कवर करना है, ठीक है। क्लियर है? कोई दिक्कत भाई बताओ, कोई दिक्कत अभी तक समझ में आया? हम्म, चलिए बात करा जाए फिजिकल का दोस्तों, कि फिजिकल के एग्जाम में क्या होने वाला है। तो फिजिकल के एग्जाम में एक चीज याद रख लो भाई, फिजिकल सबका होगा, फिजिकल जीडी वालों का भी होगा, टेक्निकल क्लर्क स्टोर कीपर वालों का भी होगा, ठीक है। बस क्या है, इनके फिजिकल के मार्क्स काउंट्स किए जाएंगे, जोड़े जाएंगे, इनके फिजिकल के मार्क्स नहीं है, बस इनका फिजिकल कैसा है, क्वालिफाइंग है भाई, क्वालिफाई करना जरूरी है, ठीक है दोस्तों, क्लियर है। तो फिजिकल की यदि बात करी जाए तो जीडी के अंदर फिजिकल में क्या-क्या होने वाला है, तो भाई सबसे पहले आपको रनिंग करनी है, दौड़ लगानी है। सबसे पहले आपको क्या करना है, रनिंग करना है, दौड़ लगाना है। कितना, 1.6 किलोमीटर की दौड़ लगानी है। यदि ये दौड़ है ना, यदि ये दौड़, एक सेकंड रुकिएगा, कितने मार्क्स हैं, मैंने ये भी कहीं पर देखा था, हाँ आ जाइए, है ना। क्या यदि ये दौड़ आपने 5 मिनट 30 सेकंड से पहले लगा दी, यदि ये दौड़ आपने 5 मिनट 30 सेकंड से पहले लगा दी तो आपको 60 मार्क्स मिल जाएंगे भाई, 60 मार्क्स मिल जाएंगे, पूरे 60 में से 60। यदि यही दौड़ आपने 5 मिनट 30 सेकंड से लेकर 5 मिनट 45 सेकंड्स में लगाई है तो आपको कितने 48 मार्क्स ही मिलेंगे भाई, है ना। और यदि आपने ये रेस 5 मिनट 45 सेकंड के बाद पूरी करी है तो आप क्या डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। मतलब किसी भी हाल में यदि ज्यादा से ज्यादा फिजिकल में नंबर लेने हैं, पूरा का पूरा 12 नंबरों का फर्क है, है ना। तो 60 मार्क्स पूरे चाहिए तो 5 मिनट 30 सेकंड के अंदर 1.6 किलोमीटर का प्रैक्टिस कर लो पूरा का पूरा। क्लियर है? ठीक है, तो रनिंग करना है 5 मिनट 30 सेकंड के अंदर कर लोगे तो 60 नंबर मिलेंगे, और यदि 5 मिनट 45 सेकंड में के बाद पूरी करोगे तो डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो क्या हो जाओगे? डिस्क्वालीफाई। ठीक है, चलिए दूसरी चीज क्या है फिजिकल में, तो पुल अप्स है, है ना। पुल अप्स लगाने हैं आपको, ऐसे करके जो पुल अप्स लगाए जाते हैं वो लगाने हैं। यदि आपने 10 पुल अप्स लगा लिए, यदि आपने 10 के 10 पुल अप्स लगा लिए तो आपको 40 मार्क्स मिल जाएंगे भाई। यदि आपने 9 पुशअप्स लगाए, 9 पुलअप्स लगाए, 8 पुलअप्स, 7 पुलअप्स, है ना, 9 लगाए तो मेरे ख्याल से कितने, 33, 27, 21, 33 मार्क्स मिलेंगे। 8 लगाए तो 27 मार्क्स मिलेंगे, 7 लगाए तो 21 मार्क्स मिलेंगे। और यदि 5 से कम लगाए, है ना, यदि आपने 5 पुलअप्स लगाए या 5 से कम लगाए तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो आप क्या हो जाओगे? डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, है ना। तो भाई हाथों में जोर अपने ला लो, है ना, बढ़िया से प्रैक्टिस कर लो, बढ़िया दूध छाछ भी खाओ, है ना, हाथों में जान लेके आओ और इस चीज का प्रैक्टिस कर लो भाई, है ना, इन चीजों का प्रैक्टिस कर लो। ठीक है, क्लियर है। देखो 10 पुल अप मार दिए, 5.5 मिनट में दौड़ पूरी कर दी तो 100 के 100 मार्क्स मिल जाएंगे पूरे, है ना, पूरे 100 में से 100 मार्क्स मिल जाएंगे फिजिकल के, है ना। वहीं बात करी जाए टेक्निकल क्लर्क वालों की तो इनको भी भागना पड़ेगा, पर इनके मार्क्स नहीं काउंट होंगे, है ना। इनको भी 5 मिनट 45 सेकंड के अंदर भागना पड़ेगा, क्वालिफाई तो करना पड़ेगा, कम से कम 5 पुलअप्स मारने पड़ेंगे ही पड़ेंगे, है ना। एक क्या होगा तो भाई फिजिकल में इन दो चीजों के मार्क्स जुड़ेंगे जुड़ेंगे, तो क्या यही दो चीजें होंगी फिजिकल में? तो नहीं भाई, एक 9 फुट के डिच को, 9 फुट के डिच को आपको पार करना है। मतलब मान के चलिएगा एक 9 फुट लंबा गड्ढा गड्ढा सा बना देंगे, आपसे कहेंगे दौड़ के आइए और छलांग मार के इसे पार कर दीजिए, आराम से पार कर जाओगे, कोई दिक्कत आएगी नहीं। क्या इसके कोई मार्क्स हैं? तो भाई कोई मार्क्स नहीं है, क्वालिफाइंग है, बस कूद के दिखाना है उन्हें कि हाँ भाई मैं कूद सकता हूं, छलांग लगा सकता हूं, ठीक है। साथ ही में क्या होगा, तो एक जिग जैक बैलेंस और कराया जाएगा आपसे, है ना, एक जिग जैक बैलेंसिंग कराई जाएगी। एक मान के चलिएगा ऐसे आड़ा टेढ़ा रास्ता सा बना होगा छोटा सा, आपसे कहा जाएगा कि आपको इसके ऊपर चलना है, गिरना नहीं है, बैलेंस बना के, ठीक है। तो यह फिजिकल रहने वाला है, है ना। तो जीडी के बच्चों के 100 मार्क्स रिटन के प्लस 100 मार्क्स फिजिकल के, इनमें से दोनों मार्क्स को जोड़ा जाएगा, जो कट ऑफ निकल के आएगी, जो बच्चे पास होंगे वो आगे मेडिकल के लिए जाएंगे, मेडिकल में पास हो गए तो भाई अग्निवीर बन गए, है ना, आर्मी में अग्निवीर बन गए भाई। क्लियर है? तो भाई फॉर्म आ गए हैं आज से ही, 16 फरवरी से स्टार्ट हो गए हैं। लास्ट डेट का इंतजार मत करना बिल्कुल कि सबसे आखिरी दिन भर लेंगे सर, कोई दिक्कत नहीं, टाइम है अभी तो, है ना, ऐसा करने का जरूरत नहीं है भाई। क्लियर है दोस्तों? तो सिलेबस में हमने देखा जनरल नॉलेज का सिलेबस डिस्क्रिप्शन आपको मैंने दे दिया है, है ना। मैथ्स और कह लीजिए साइंस का जो है उसका पूरा टॉपिक वाइज मेरे को नहीं पता है, मैथ्स के और साइंस के फैकल्टीज आपके साथ वो शेयर कर देंगे। क्लियर है? ठीक है। तो भाई रिटर्न में हमने देखा 50 क्वेश्चन मिलेंगे, जीके के 15, साइंस के 20 कह लीजिए, मैथ के 15, ठीक है। साथ ही में फिजिकल होने वाला है, जीडी वालों के लिए उसके मार्क्स जुड़ेंगे, बाकी किसी के लिए मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, ठीक है दोस्तों। तो भाई जल्दी से जाके अप्लाई करिएगा, है ना, फॉर्म को जल्दी से जल्दी भर दीजिएगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का सेशंस में आने के लिए। और एक चीज भाई, जो भी आपके दोस्त वगैरह हों जो अग्निवीर के लिए तैयारी कर रहे हों, नोटिफिकेशन के बारे में जानकारी जानना चाहते हो, तो उनको ये वाला वीडियो का लिंक शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।